हलो दोस्तो हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे एकसर सीट के कुछ महात्य कुंट्री के बारे में जिसमें आज हम डिसकस करेंगे कि केस तरीके से कोई भी जो वेल्यू या नंबर होता है उसको कट करके दुसरे जगह पेस्ट किया जा सकता है इसमें हमारा जो पूरे डाटा होते हैं कुछ डाटा को कट करके दुसरे जगह पे ट्रांसपर करना है तो बहुत ही असानी से हम कट करके उसको पेस्ट कर सकते हैं तो चल यह सिखते हैं यहां पर हमें column दिया हुआ है इसमें हम कोई भी number or digit डाल देते हैं जैसे इसमें मैंने डाल दिया 4 इसमें डाल दिया 5 इन दोनों को पकड़के यहां से stage कर देते हैं इनके और value डाल देते हैं सब्कन और यह हो गया 68 इनके बीच में मैं अगर यहां से डबल क्लिक करूंगा तो यह वेल्यू आ जाता है अब देखे यहां पर दो वेल्यू है इनको मुझे कट करना है कट करके पेस्ट करना है तो cut करके paste करने की दो तरीके होता है यहां से हम यह दीख रहा है इससे हम cut करके इसके माध्धम से हम किस जगह पे paste करना है उस जगह को decide करते हैं और यह हम इसके माध्धम से paste कर सकते हैं दूसरा होता है यहां से cut करते हैं तो shortcut की के माध्यम से भी cut कर सकते हैं जैसे हमने यहाँ पर Ctrl लिखती है Ctrl प्लस Shift Ctrl प्लस X X करके X प्रेस करना है यदि हम यहाँ से cut करना चाहते हैं इतने वो यहाँ से cut करके यहाँ पर कहीं पर paste कर सकते हैं यह देखे पूरे value जो है यहाँ कहट के यहाँ पर आ गया है यदि हम इसको shortcut की के माध्यम से paste करते हैं इसी value को shortcut की के माध्यम से paste करते हैं इतने value को तो Ctrl X प्रेस करना है Ctrl X यहाँ पर देख सकते हैं और paste जब करना है तो इसको shortcut की होता है Ctrl इसको shortcut की होता है Ctrl V तो हम यहाँ से इसको select करते हैं और Ctrl X करते हैं और यहां पे कहीं पे हमको paste करना है तो control V कर देंगे इतने को जितने को हमको cut करना है इसको यहां से control X, control V तो यहां पे आखे हमको control V कर देना है तो इस तरीके से यह जो है आप कट करके कहीं पे भी इसको हम paste कर सकते हैं जैसे यह value हमको दिया हुआ है यहां से भी cut करके हम इसके माध्यम से paste कर सकते हैं जैसे मुझे यहां पे paste करना है या कहीं पे भी paste करना है तो काफी असानी से हम इसको कट करके पेस्ट कर सकते हैं